स्वागत है आप सभी को टेकी राच यूटुब चैनल पर कृपिया सब्सक्राइब करें और उस बेल आइकून को दबाईए और हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन पाईए नमस्कार दोस्तों स्वागत करता हूँ आप सभी को टेकी राच यूटुब चैनल पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया या फिर किसी भी बैंक का रिजिस्टर्ट मोबाईल नमबर को कैसे चैन्ज कर सकते हैं एटियम क जरिये से तो दोस्तों जानने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर अंतक जरू देखिएगा और येदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके उस बेल आइकोन का जरू दबाईएगा ताकि मेरे हर वीडियो का आप तक पहुंच सके तो दोस्तों चलिए बिना देर के वेश शुरू करते हैं हेलो दोस्तों यदि आप अपना खुद का वेबसाइट बनवाना चाहते हैं तो हम प्रवाइड करते हैं वेब डेवलोपिंग डिजाइनिंग सर्विसेस हमारे टीम से वेबसाइट बनाने प कार्ड आपको स्वाइप करना होगा स्वाइप करने के बाद में आपको यहां पे कुछ इस प्रकार से ऑप्शन आएगा इस ऑप्शन में आपको रिजिस्ट्रेशन आपको क्लिक करना होगा रिजिस्ट्रेशन बटन में क्लिक कर लिजेगा उसके बाद आपको यहां पे अ एक new registration एक change mobile number तो हम अभी mobile number change करने वाले हैं तो आपको यहाँ पर change वाला button पर click करना होगा जैसे आप वहाँ पर click करते हो आपको यहाँ पर बताया जाएगा कि नया mobile number भरने के लिए जो mobile number आप change करवाना चाहते हो ठीक है वो number यहाँ पर enter कर दीजेगा उसके बाद correct पर click किजेगा उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर बताया गया है कि please send OTP and reference number received in SMS from old and as well as existing mobile number to the following format तो दोस्तों इसका मतलब यह है कि अभी आपको क्या करना होगा आपको अपना पुराना नंबर में और नया नंबर में दोनों में आपको SMS मिला होगा जिस SMS में आपको एक OTP और reference number आया होगा ठीक है तो आपको उस OTP और उस reference number को message करके 567676 पे आपको भेजना होगा या फिर आपका जो है दोस्तों यह basically हर bank का अलग-अलग number रहता है आपके case में दुसरा number भी रह सकता है तो आपको स्क्रीन में जो show हो रहा है उसमें आपको बेजना होगा सबोस्कि दोस्तों यहाँ पर मैं example दिखा देता हूँ सबोस्कि आपको received हुआ यहाँ पे message इस परकार से received होगा यहाँ पे आपका जो है दोस्तों यह message received हुआ ठीक है तो यह आपका OTP है और यह आपका reference number है ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर क्या करना होगा आपको यहाँ पे activate message type करना होगा और यहाँ पर आपको भरना होगा अपना OTP और उसके बाद यहाँ पर आपको reference number भरना होगा और SMS कर दिना है यह number पे जो number आपको यहाँ पे show कर रहा होगा आपके ATM मशिन में वो number पे आपको भेज़ दना होगा ठीक है तो जैसे आप भेज़ देती हो आपका mobile number जो है change हो जाएगा लेकिन दोस्तों आपको नया number से भी message भेज़ना है और आपको पुराना वाला number से भी message भेजना है इस प्रकार से जो है आप अपना number को जो है change कर सकते हो और दोस्तों ये दी आपका पुराना number खोचुका है तो दोस्तों वो case में क्या होता है कि आप direct bank चले जाए बैक में जाके एक application लिख के submit कर दीजे bank manager से बात कीजे executive से बताए कि आपका पुराना number खोचुका है तो आपका नया number जो है वो update कर देगा ठीक है तो दोस्तों इस प्रकार से जो है आप आसानी के साथ जो है आप ATM से अपना register mobile number को जो है आप बदल सकती हो वीडियो पसंद आए तो एक like जरूर कीजेगा और शेर कीजेगा अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करके उस घंटा को जरूर दबाईएगा